Audio Jungle.
दोस्तों नमस्कार, INBCN NEWS की खास मुलाकात इस कार्यक्रम में मैं रूपा पंडित आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। मैं स्वागत करती हूँ आज हमारे स्टूडियो में खास तौर पर जिस शख्सियत को हमने यहाँ आमंत्रित किया है, स्नेहल दाते मैम को। मैम, आपका हमारे स्टूडियो में आने के लिए पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार।
दोस्तों, आप चाहे हाउसवाइफ हो या फिर बिजनेस वुमेन, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना आपके लिए पहला कदम होना चाहिए। ऐसा इसलिए भी कि आजकल हम महिलाएं जो है वो एक दूसरे की तरफ जो है वो कम ध्यान देती है। अगर हम खुद बीमार रहेंगे, हार्मोनल परिवर्तन, डिलीवरी और लगातार मल्टीटास्किंग की वजह से महिलाएं जो है एक्यूरेट जो अपने पोषण संबंधी जरूरतें हैं वो पूरा नहीं कर पाती हैं, या फिर यूं कहा जाए कि इस पर ध्यान नहीं देती हैं। और महिलाएं जो हैं वो समय से पहले ही थोड़ी सी अपने आप को थकी हुई महसूस करने लगती है। तो क्यों होता है ये सारी चीजें, किस वजह से होता है? इस प्रोग्राम में हम एक्सपर्ट स्नेहल दाते मैम से कुछ सुझाव जानेंगे जिससे महिलाओं के न्यूट्रिशन और स्वास्थ्य को निर्धारित और नियंत्रित रखा जा सके। मैम के बारे में मैं आपको बता दूं कि वैसे तो ये बहुत से अवार्डों से नवाजी जा चुकी है। ये nagpur शहर की नहीं बल्कि पूरे विदर्भ की प्रसिद्ध न्यूट्रिशनिस्ट हैं। इसके साथ ही साथ इन्होंने भारत गौरव पुरस्कार 2019 से नवाजा गया है। साथ ही साथ स्त्री कर्तव्य आदिशक्ति पुरस्कार 2019-20 दिसंबर को में पुणे में आयोजित नेशनल इंटीग्रेटेड मेडिकल की ओर से इन्हें corona वॉरियर अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है। ऐसे बहुत सारी चीजें हैं। मैं चाहूंगी कि स्नेहल मैम हमारे दर्शकों को अपना परिचय दें।
नमस्कार, मैं स्नेहल दाते न्यूट्रिशनिस्ट हूँ और असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ इंटरनेशनल सिम्बायोसिस इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी से। और अ, मेरा डी न्यूट्रिकॉन करके न्यूट्रिशनल कंसल्टेंसी है, जहाँ पे मैं आपके अ, सेहत के अनुसार, आपके वर्किंग एलिमेंट के अनुसार आपको डाइट प्लान देती हूँ और अ, सेहतमंद बनाती हूँ।
क्या बात है मैम, सीखने के लिए और बताने के लिए आपके पास जो है शायद से हमारे शब्द भी कम पड़ जाए, लेकिन मैं चाहूंगी कि मैम जो पाक कला है और जो खास करके आप डाइट लोगों को प्रेफर करती हैं, तो उसमें चार कैटेगरी होती है, एक बच्चे, दूसरी युवा पीढ़ी, एक थर्ड स्टेज और एक चौथा स्टेज होता है। तो क्या हर स्टेज के लोगों के लिए एक अलग से डाइट प्लान करती हैं आप?
देखिए, बेसिकली क्या है कि जो पाककला और ये जो सब आपने बोला है कि अलग-अलग स्टेजेस में उसका महत्व है, लेकिन जो भी हम लोग करते हैं, जैसे आहारम परमम औषधम, जैसे आहार ही उपचार है, आहार ही जो हम लोगों ने औषधि है, आहार ही उपचार है, ऐसा मैं बोलूँगी।
जी। हाँ। जी।
जो आप खाते हैं वैसे ही आप खुद को पाते हैं, क्योंकि what you are what you eat, ये तो सबको पता ही है।
यस।
तो हम लोगों ने जो भी आहार तारी, आहार मारी, आहार विकार करी, ये जो संकल्पना है और जो हेल्दी लिविंग की संकल्पना है वो सबके लिए सेम है। न्यूट्रिशन की संकल्पना है वो सबके लिए सेम है, लेकिन आपकी वर्किंग स्टाइल कैसी है, जैसे आप सेडेंटरी वर्क करते हो और कोई बहुत ज़्यादा हेवी वर्क करते हैं और आपका हाइट क्या है, आपका वेट क्या है, उससे आपका बीएमआर भी निकलता है और उससे फिर आपके कुछ डिसीजेस अगर आपको है तो आपके अलग-अलग डाइट प्लान यानी कस्टमाइज्ड डाइट प्लान हम लोग बनाते हैं और आपको उस तरह से मार्गदर्शन करते हैं। तो एज ग्रुप वाइज भी ये डिफ़र होता है और आपके वर्किंग स्टाइल से भी ये डिफ़र होता है, तो उसके हिसाब से हम लोग फिर आपको मार्गदर्शन देते हैं।
मतलब कहने का मतलब ये भी है मैम, एक हमने चीज़ें कहा है कि अगर आप अच्छा खाएँगे तो उसी प्रकार से आप स्वस्थ भी रहेंगे और जो दवाइयाँ हैं शायद उनसे भी आप दूर रहेंगे। हमने सुना है कि आपने अपनी बुक है अल्पोहार में स्वादिष्ट व्यंजनों से की जो संकल्पना है वो आपने लाए हैं और इस क्षेत्र में आने के लिए मैं पूछना चाहूँगी कि क्या मतलब किसी से प्रेरणा मिली है या फिर आपने खुद में ऐसा लगा कि नहीं मुझे इस फील्ड में आना है?
एक्चुअल वो बहुत बड़ी कहानी है।
जी।
जैसे मैं डॉक्टर बनना चाहती थी पहले, लेकिन ट्वेल्थ में कुछ मार्क्स फिर कम पड़ गए और फिर क्या ऑप्शन ढूंढना चाहिए, इसकी वजह से मैं एक्सीडेंटली ये फील्ड में आ गई।
अच्छा।
तो बीएससी होम साइंस होने के बाद में फिर मैंने एमएससी होम साइंस किया और बाद में फिर मैंने एमफिल पीएचडी भी किया है और अभी लेक्चररशिप इस जॉब में मैं कार्यरत हूँ।
हम्म। हम्म।
लेकिन जो भी मैंने ज़ीरो ऑयल कुकिंग वर्कशॉप भी लिए है, हेल्दी हार्ट रेसिपीज़ भी मैंने एक बुक लिखा है और अल्पोपहार बुक में जैसे टिफ़िन स्पेशल एक बुक भी मैंने लिखा है, तो उसमें अलग अलग रूप से जैसे मम्मियों को बहुत बड़ा प्रॉब्लम रहता है टिफ़िन स्पेशल का, टिफ़िन में क्या दे रोज़ के रोज़, तो थोड़ा सी अगर तैयारी करके रखते हैं हम लोग तो बहुत ही जल्दी खाना बन जाता है सुबह और वैरायटीज़ भी बच्चों को हम लोग दे सकते हैं।
जी। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ। क्या? बिल्कुल बिल्कुल।
तो ऐसे पेरेंट्स मीटिंग में डिफरेंट स्कूल्स में जाके भी हम लोगों ने बहुत बड़े वर्कशॉप्स लिए हैं और ये बहुत एक चार पाँच साल पुरानी एक्टिविटी मैं बता रही हूँ। तो बहुत ही अच्छा ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स था ये सब चीज़ों के लिए। तो मैं भी बहुत एंजॉय करती थी ये सब चीज़ें, तो अच्छा लगता था और अच्छा एक रिस्पॉन्स भी मिला इस सब चीज़ों के लिए। तो डिफरेंट महिला मंडल मंडली में या फिर टॉप मोस्ट स्कूल्स में जैसे भवन्स में वगैरह भी मैंने ये सब वर्कशॉप्स लिए हैं।
और ऐसा लगता है कि प्रेजेंट टाइम में इन सब चीज़ों की ज़रूरत जो है पेरेंट्स को बहुत ज़्यादा है, क्योंकि बच्चों के आए दिन जो नखरे हैं वो शायद अब वो भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं।
बहुत ज़्यादा।
मैम, हमने सुना है कि इंडियन और कॉन्टिनेंटल व्यंजन जो है वो आपने पेश किए हैं, वो भी हेल्दी डाइट के साथ, तो कैसा संभव है? इसमें आप कौन से इंग्रेडिएंट्स जो है वो यूज़ करते हैं स्पेशल?
जैसे हम लोगों को तीन जो शत्रु हैं अपने, एक तो नमक और शुगर और मैदा यानी वाइट फ्लोर, तीन जो वाइट एनिमीज बोलेंगे हम लोग, तो उसको अवॉइड करके ये सब डिज़ाइन किया गया प्रोग्राम था और बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट्स था और लो कैलोरी स्नैक्स है इसमें।
यस, मैदा, यस, हाँ,
अभी जो मिलेट रेसिपीज़ आए हुए हैं डिफरेंट टाइप्स के, तो वो भी बहुत ही अच्छे इसमें हमने इंक्लूड किए हैं। तो पारंपरिक और आधुनिक ऐसे दोनों ही उसको टच दिया गया है और दादी नानी की रेसिपीज़ जो है उसको रिवाइव करने का समय अभी आ गया है, ऐसा मुझे लगता।
हम्म,
तो ये सब चीज़ें ऐड ऐड ऑन करके न्यूट्रिटिव वैल्यू कैसे बढ़ाना है और वो चीज़ जो पुरानी है उसको एक फ्यूजन का रूप देके हम लोग उसको कैसे प्रेजेंट करें या उसका प्रेजेंटेशन प्रेजेंटेशन किस तरह से रहे ताकि वो सबको बहुत ही अच्छा लगे और बच्चों को कैसे थोड़ा सा जैसे पारंपरिक जो रेसिपीज़ है उसके बजाय थोड़ा सा पाश्चात्य संस्कृति की तरफ उनका रुझान ज़्यादा है। खाना चाहिए उन लोगों ने भी डिफरेंट टाइप्स के जो कलिनरी डेलिकसीज है उसमें खाना चाहिए, लेकिन एक दिन चीट डे रख के ऐसा खाना चाहिए ताकि उनको बहुत ज़्यादा फास्ट फूड की तरफ हम लोग न लेते ले जाते हुए पारंपरिक और आधुनिक ऐसे कॉन्टिनेंटल डिशेस हम लोग दे सकें।
दर्शकों, मैं आपको इनके बारे में एक चीज़ और बताना चाहूँगी कि न सिर्फ हेल्दी हार्ट रेसिपीज जो है वो ये बताती हैं, बल्कि विभिन्न महिला स्वयं सहायता समूह और लघु उद्योग को भी ये प्रशिक्षण देने का वर्क जो है वो बहुत ही अच्छे तरीके से करती है। आपने कई गैर सरकारी संगठनों के साथ मिलकर सॉफ्ट स्किल कार्यशालाओं में प्रशिक्षण दिया है। साथ ही पोषण विशेषज्ञ के रूप में आपने कम कैलोरी वाले खाना पकाने पर जोर दिया है। तो मैम, ये ऐसा क्यों, मैं जानना चाहूंगी।
जैसे कम कैलोरी वाले खाने पे मैंने जो ज़ोर दिया है उसके बारे में बताना चाहूँगी कि अ, क्या है ना कि बहुत ज़्यादा कैलोरीज कंज्यूम करके बाकी सिर्फ कैलोरीज ही ब्लैंक कैलोरीज हम लोगों को मिलती हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। जी।
तो इसलिए थोड़ा सा जो अपनी दादी नानी की रेसिपी है या पारंपरिक रेसिपीज़ है उसको हम रिवाइव करना चाहेंगे।
हम्म।
और जो हमारे पुरखों ने जैसे फॉर एग्जांपल मिलेट की रेसिपीज़ हैं, जो हमारा पुरातन आयुर्वेद बताता है, जो हमारी दादी नानी खाती थी, वो ही हमको सुचारू रूप से पाचन भी होता है ऐसी चीज़ों का और वो हमको बहुत न्यूट्रिशन भी देती हैं। तो एक अपना भारतीय संस्कृति जो अपनी खाद्य संस्कृति है वो इतनी समृद्ध है कि मुझे ऐसे लगता कि पाश्चात्य खाद्य संस्कृति का अनुकरण करने की बजाय हम लोग अपने पुराने आयुर्वेदिक आयुर्वेदिक रेमेडीज़ की तरफ बढ़ेंगे, अपने आयुर्वेदिक रेसिपीज़ की तरफ बढ़ेंगे तो वो ज़्यादा हम लोगों के लिए बेनिफिशियल रहेगा और वो ही हम लोगों को ज़्यादा शक्ति भी प्रदान करेगा। तो ये सब रिवाइव करना और उसकी तरफ बढ़ना, ये आज की this is the need of the hour actually.
yes Ma'am, मैंने सुना है कि न्यूट्रिशन में पानी का बहुत बड़ा महत्वपूर्ण होता है। पानी न्यूट्रिशन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और फिट रहने के लिए अपने आप को, अपनी बॉडी को हाइड्रेट रखना बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए कम से कम एक व्यक्ति को कितने ग्लास पानी पीने की आप सलाह देती हैं?
रोज़ाना कम से कम 8-10 ग्लास तो पानी पीना ही चाहिए, क्योंकि
लेकिन फिर भी महिलाएँ जो हैं अक्सर जब हम देखते हैं हाउसवाइफ इस तरफ ध्यान नहीं दे पाती है, तो उन्हें अपने आप को हेल्दी बनाए रखने के लिए एक छोटा सा फॉर्मूला क्या यूज करना चाहिए?
देखिए वैसे तो विटामिन सी तो रोज़ लेना ही चाहिए, जैसे बोला है कि आंवले का डोज हर रोज़, ये बहुत ज़रूरी है।
जी। हम्म,
और पानी भी दिन में पीना चाहिए, छः से आठ लीटर पानी पीना चाहिए। और रूपा क्या होता है ना कि पानी अगर सामने दिखे तो वो हमको याद आती है कि पानी पीना चाहिए करके, तो इसलिए वो सामने यानी विजिबल रहना बहुत ज़रूरी है ताकि हम लोगों को याद रहे।
हम्म, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म,
नहीं तो गला सूखते ही जाता है, हाउसवाइफ काम में लगी रहती है और वो पानी भी पीती नहीं है, तो this is not very beneficial for her health.
बिल्कुल, बिल्कुल। ऐसा लगता है कि एक तरीका होना चाहिए कि हर, चाहे वो बेडरूम हो, हॉल हो या टेबल हो, हर जगह एक बॉटल जो है पानी की रख देना चाहिए।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल
मतलब डेली रूटीन में जो है हर लेडीज ने जो है मॉर्निंग में उठते बराबर फ्रेश पानी जो है वो रख देना चाहिए।
बिल्कुल। हाँ, और बहुत ज़्यादा प्लास्टिक की बॉटल्स वगैरह आजकल यूज़ होती है, तो उसको भी अवॉइड करना चाहिए <laughs> ताम एक्चुअली तांबे, तांबा या फिर चांदी के इसमें भी ग्लास में पानी पीना, यानी वो प्यूरिफिकेशन लेवल उसका अच्छा रहता है।
यूज नहीं, हाँ, अवॉइड करना चाहिए, हम्म। विटामिन डी की बात की थी, तो विटामिन डी बॉडी में जो है मेटाबॉलिज्म बढ़ाने का काम करती है या फिर कुछ और भी ऐसी चीजें हैं?
विटामिन डी हमारे ओवरऑल हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है। जैसे एक महिला के स्वास्थ्य के लिए भी विटामिन डी ज़रूरी होती है, होता है।
जी।
विटामिन डी हमको डायरेक्टली मिलता है सनलाइट से, लेकिन सनलाइट कब कब होना चाहिए?
हम्म। हम्म।
सुबह की जो धूप रहती है, जो सुबह से आठ से दस के बीच में, या फिर सूरज उगने के बाद में, तो ये विटामिन डी हमको बहुत फ़ायदेमंद होता है।
जी। हम्म। हम्म।
और हमेशा एक दस पंद्रह मिनट क्यों ना हो, एक सबने फैमिली मेम्बर्स ने भी अपने दस पंद्रह मिनट बाहर धूप में निकालना चाहिए।
जी बिल्कुल।
और बाकी तो ओरली अपन बहुत सारे विटामिन डी की टैबलेट्स भी उपलब्ध है मार्केट में, और बाकी भी अपने जो फल सब्जियां और डिफरेंट टाइप्स के
हम्म। हम्म। फाइबर खाना क्या होता है मैम?
फाइबर भी बहुत ज़रूरी है। जैसे बाकी विटामिन्स प्रोटीन्स इसमें न जाते हुए फाइबर्स की तरफ हम लोग ध्यान देंगे तो रेशा यानी हर फ्रूट्स में हमको पाया जाता है, सब ब्राउन राइस, ताज़े फल है और बाद में दलिया है, अलग अलग टाइप्स के बीन्स है, फलियां जिसको हम लोग बोलते हैं, ये सब हम लोग अगर अपने डाइट में शामिल करेंगे तो उसमें अपने आप अपने को रे, रेशा या फिर फाइबर हेल्दी डाइट के लिए बहुत ज़रूरी है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। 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 अब हेल्दी डाइट की बात की है तो मैम मैं ये भी पूछना चाहूँगी कि एक्सरसाइज करना कितना ज़रूरी है फिट रहने के लिए, क्योंकि कैसा है अधिकांश महिलाएं जो हैं उनको लगता है कि कम से कम एक्सरसाइज जो है वो करने में एक से डेढ़ घंटे का समय लगता है, इसलिए उन्हें फिट रहना जो है थोड़ा सा मुश्किल लगता है। लेकिन आप रोज़ाना एक्सरसाइज रख करना कितना ज़रूरी है ऐसा आपको लगता
देखिए, आहार और विहार, आहार यानी ये न्यूट्रिशन जो हो गया और विहार यानी एक्सरसाइज, आयुर्वेदा के अनुसार विहार यानी एक्सरसाइज, तो ये डेली आपको फोर्टी फाइव मिनट्स तो, तो भी करना चाहिए।
है? यस। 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 हाँ। अच्छा।
नहीं तो सिर्फ आहार सेवेंटी परसेंट उसका काम है ही, लेकिन थर्टी परसेंट आप उस पर डिपेंड रह सकते हैं विहार की तरफ।
हम्म।
तो विहार यानी फिर आप कुछ भी कीजिए, योगा कीजिए, साइकिलिंग कीजिए, स्विमिंग कीजिए, या any type of exercise you can do, but आपको उस पर थोड़ा सा दोनों का बैलेंस अगर आप रखेंगे, आहार और विहार दोनों की तरफ आप ध्यान देंगे तो ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा और आप तंदुरुस्त और सेहतमंद रहेंगे।
क्या बात है। दोस्तों, INBCN NEWS की खास मुलाकात इस कार्यक्रम में आज मैंने खास तौर पर अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया है न्यूट्रिशनिस्ट स्नेहल दाते मैम को। वक्त चला एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद।
एक बार फिर आप सभी का INBCN NEWS की खास मुलाकात इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपको बता दूं कि आज हम खास हेल्दी डाइट पर चर्चा कर रही हैं और इसी के लिए हमने अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया है न्यूट्रिशनिस्ट स्नेहल दाते मैम को। मैम, अपने क्वेश्चंस का जो सिलसिला है मैं जारी रखती हूँ और मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि आजकल ये सुपर फूड का चलन जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो एक्चुअल में super food means what?
Super food means जो कम मात्रा में हम लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट मिले।
हम्म,
यानी एक चीज़ अगर अपन खाते हैं तो उससे हमको बहुत ज़्यादा उसके बेनिफिट्स भी मिलना चाहिए, तो ऐसे इसको हम लोग सुपर फूड बोलेंगे।
हम्म, अच्छा।
तो सुपर फूड्स में अभी जो नए आए हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ सीड्स, जैसे पम्पकिन सीड है, सनफ्लावर सीड्स है, चिया सीड्स है, बाद में अलसी भी एक सुपर फूड माना जाता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो इससे हम लोगों को एंटीऑक्सीडेंट्स भी मिलते हैं। तो ये सुपर फूड हम लोगों ने डेली कंज्यूम करना चाहिए। तो उसकी भी एक मात्रा रहेगी, तो उसमें हम लोग वो खा सकते हैं। जैसे एक रिचुअल ही बनाना चाहिए। मैं ये दर्शकों को बताना चाहूँगी कि रात में सोते समय अगर चार पांच अखरोट है, बाद में फिर वॉलनट्स जिसको हम लोग बोलते हैं, आलमंड्स है, इसको हम भिगो के रखते हैं तो उसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू और एनहांस होती है।
जी।
तो वो अगर हम लोग सुबह खाते हैं तो उससे भी हम लोगों को बहुत बेनिफिट होता है, ताकि हम लोग सुबह की शुरुआत जो है, दिन की शुरुआत जो है, वो चाय से ना करते हुए या ड्राई फ्रूट या फ्रूट खा के अगर करते हैं तो ब्लोटिंग, बाद में फिर एसिडिटी बढ़ना, ये सब समस्याओं से अपने आप छुटकारा मिल जाएगा।
जी।
तो ये एक टिप बताना चाहूँगी। और बाद में फिर केला है, ये तो सुपर फूड है, बारह ही महीने आ, हम लोगों को अवेलेबल रहता है और सबसे सस्ता फल यानी केला ही है।
जी।
लेकिन क्या होता है ना रूपा कि एक बाहर से आया हुआ ड्रैगन फ्रूट है, बाद में फिर एप्पल है, कश्मीर से आए हुए एप्पल जो कि वैक्स लगाए हुए अपने यहाँ पे मिलते हैं, वो खाना हम लोग बहुत ज़्यादा हमारा एक स्टेटस सिंबल मानते हैं।
हम्म, हम्म, हाँ, जी। एग्जैक्टली।
लेकिन जो सीजनल फ्रूट्स हैं जो मार्केट में इजीली अवेलेबल है और सस्ते हैं, वो खाना ही ज़्यादा बेहतर माना जाएगा।
हाँ, हम्म, क्या बात,
और वो फ्रूट्स इजीली अवेलेबल तो रहते हैं, हेल्दी भी रहते हैं और फ्रेश भी रहते हैं, तो उसका बेनिफिट हमको बहुत अच्छा मिलता है।
हेल्दी भी होते हैं। हम्म, बिल्कुल।
तो ये सुपर फ्रूट्स है जैसे बाद में फिर केला है, छाछ है, नारियल है, ये सब सुपर फूड में जाते हैं।
हम्म। अच्छा।
तो इसका सेवन हर रोज़ करना बहुत ही आवश्यक है।
और ये सारी चीज़ें इजीली जो है अवेलेबल भी रहती हैं, इसलिए लोगों ने, लेकिन कैसा होता है कि बहुत से लोगों को पता नहीं होने की वजह से वो नहीं ले पाते थे, लेकिन अब डेफिनेटली जो है वो अब ये सुपर फूड का यूज़ करेंगे।
या या। बराबर है। या।
मैम आजकल जो पेरेंट्स हैं वो स्पेशली आपने भी देखा होगा कि बहुत ज़्यादा परेशान है एक चीज़ से कि घर में इतना कुछ बनने के बावजूद, हेल्दी फूड बनने के बावजूद बच्चे जो हैं वो पैकेट बंद चीज़ों की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। तो क्या कारण है, क्या लगता है आपको?
देखिए जितना हम लोग अपने किचन से दूर भागेंगे उतना मोटापा हमको घेरेगा, जितना पैकेट खुलेगा उतना पेट फूलेगा, ये हमेशा याद रखिए।
हम्म, हम्म, क्या?
तो मैं हमेशा बताना चाहूँगी कि टू मिनट्स में कुछ ना कुछ मम्मियाँ करके देती हैं बच्चों को, उससे अच्छा है कि टू मिनट्स अगर ज़्यादा एफर्ट्स लेके बच्चों की सेहत बनाने के लिए वो एफर्ट्स ले और कुछ बनाए, तो मुझे ऐसा लगता है कि मातृ हस्ते न भोजनम, ये जो एक अपना पुराना एक कहावत है, तो उसके अनुसार चलेंगे तो मुझे लगता है कि वो हमारी जो भावी पीढ़ी है वो सुदृढ़ बनेगी और वही हमारा फ्यूचर है।
हम्म, हम्म,
तो बच्चों को छोटेपन से ही हेल्दी खाना खाने की आदतें लगाइए ताकि वो बरकरार रहे। और बच्चे कैसे एक अनुकरण करके सीखते हैं, जैसे बच्चे बड़ों को देख के सीखते हैं, तो घर के लोगों ने सभी ने एक साथ खाना खाया और खाना खाना भी चबा चबा के खाना चाहिए।
हम्म, हम्म,
जैसे दादी नानी बोलते थे कि तुमको थर्टी टू टीथ यानी दांत हैं, तो एक जो कोर हम खाते हैं वो बत्तीस बार चबा के खाना चाहिए, यानी धीरे धीरे खाना चाहिए ताकि उसमें सलाइवा मिक्स हो और डाइजेशन इजीली हो सके।
हम्म, हम्म, क्या?
तो ना ये सब चीज़ें अगर हम लोग याद रखेंगे और ad is very bad for the next generation. जो टीवी पे बहुत सारा एड आता है जंक फूड का, तो big no no to junk food, ऐसा ही मैं बोलूँगी।
हम्म, बिल्कुल। क्या बात है मैम, बहुत पहली बार एक बार फिर आपका मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगी कि आज आपने बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके डाउट्स क्लियर किए हैं आज।
हम्म।
लेकिन मैं आप पूछना चाहूँगी कि इतना लाइफ में आप इतनी आगे बढ़ गई हैं कि आपको पीछे मुड़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं और हमारे दर्शक जानना चाहेंगे कि आज आप इस मुकाम में पहुंची हैं तो इसका श्रेय आप किसे देंगी?
देखिए मेरे हिसाब से तो मेरे हस्बैंड जो मुझको हमेशा सपोर्ट करते हैं, तो उनको तो मैं पहले श्रेय देना चाहूँगी, जो हमेशा मुझे इंस्पायर करते हैं। तो राहुल दाते जी, जो कि मेरे हस्बैंड है, सिविल इंजीनियर हैं, वो हमेशा मुझे सपोर्ट करते हैं, तो उनको तो पूरा श्रेय जाता ही है। लेकिन मेरी मम्मी पापा ये भी और मेरे सास ससुर, इन्होंने भी मुझे बहुत ज़्यादा इंस्पायर किया, इनकरेज किया, इसलिए मैं आज यहाँ तक पहुँची हूँ।
मैम, आपकी लाइफ का गोल क्या है और आप बीइंग अ न्यूट्रिशनिस्ट हमारे दर्शकों को क्या मैसेज देना चाहेंगे?
देखिए, गोल यानी क्या, अ, मुझे दो बेटे हैं, उन्होंने अ, अपना जैसे मैं सोशल वर्क करती हूँ और बहुत एक मुकाम पे पहुँची हूँ, ऐसे उनको देखना है मुझको, कामयाबी के कदम चूमेंगे वो, तो ये तो एक गोल हो गया।
बिल्कुल।
लेकिन ऐसे सामाजिक तौर पे एक गोल देखा गया तो अ, मेरी बड़ी इच्छा है कि अ, कोई भी भूखा ना सोए। अपने भारत देश जो है उसकी एक प्राचीन बहुत बड़ी परंपरा रह चुकी है कि दूध की नदियाँ यहाँ पे बहती थी, और ये सब होने के बावजूद भी आज जो हम लोग देखते हैं कि माल न्यूट्रिशन है, कुपोषण है, छोटे बच्चे भूखे ही सो जाते हैं, तो प्रशासकीय तौर पे भी और सामाजिक तौर पे भी हमारी ये नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि हम लोग इसलिए कुछ ना कुछ करें ताकि कोई भी भूखा ना सोए, no one go to bed hungry.
क्या बात
तो ये एक uh, मेरा गोल ऑफ लाइफ है और इसके लिए मैं एक अ, अभियान भी चलाना चाहती हूँ।
जी।
और मैसेज अपने जो दर्शकों को मैं देना चाहूँगी कि स्त्री स्त्री शक्ति जो दुर्गा देवी के पास है वो अन्नपूर्णा के पास भी है। रोज दुर्गा देवी का अवतार धारण करना आ, अच्छा नहीं है, क्योंकि नहीं तो भूचाल मच जाएगा घर पे, तो वो रिकमेंडेड भी नहीं है।
जी बिल्कुल।
तो आ, लेकिन अन्नपूर्णा का अवतार वो रोज़ाना धारण कर सकती है ताकि आ, अपनी भावी पीढ़ी सुदृढ़ हो और स्वाद के साथ आ, सेहत भी परोस सकती है।
बिल्कुल।
तो रोज़ उन्होंने अपने अपने किचन में, अपने रसोई घर में खाना बनाना चाहिए और वो बच्चों को जो, क्योंकि उससे क्या एक वात्सल्य भाव प्रेरित होता है वो खाने में, और वो सेहतमंद खाना बच्चों के जैसे बोलते हैं ना कि पाचन उसका सुलभ होता है और बच्चे सेहतमंद होते हैं, तो सुदृढ़ पीढ़ी ये भारत का एक लक्ष्य है। तो आ, उसके लिए वो भी एक ज़रूरी है।
जी।
और एक आहार मंत्र बताना चाहूँगी।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं चाहूँगी कि आज आप हमारे स्टूडियो में आए हैं तो ज़रूर हमारे दर्शकों को आहार मंत्र बताएँ।
बिल्कुल बिल्कुल। थ्री एस ध्यान में रखिए, जैसे सिट, एक जगह पे बैठ के खाना खाना है आपको।
हाँ, हाँ।
एक जगह पे बैठ के शांति से खाना खाएँगे, सिट, बाद में फिर स्लोली चबा चबा के खाना खाना है, स्लोली खाना खाना है और गैजेट फ्री मील लेना है।
हाँ, हाँ।
जैसे नहीं तो टीवी के सामने सोफे पे बैठ गए और खाना खा रहे हैं, सारा ध्यान टीवी के सीरियल में या जो भी प्रोग्राम चल रहा है, तो वो जो वाइब्स आते हैं ना, वो खाने के साथ में अपने को
हम्म। और स्पेशली आज जो ट्रेंड है कि बच्चा मोबाइल देखता है और माएँ उनके हा-, को खिलाती है।
हाँ, तो वो बहुत ही बुरा है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो गैजेट फ्री मील हार्डली 10 से 15 मिनट आपको खाने में लगते हैं, वो आप मन लगा के खाइए और एक आदर भाव अपने खाने के प्रति जागृत कीजिए।
बिल्कुल।
जैसे उदर भरण नोहे जाणीजे यज्ञ कर्म, जीवन करी जीवित्वा अन्न है पूर्ण ब्रह्म। तो अन्न अन्न के प्रति जो माँ है उसके प्रति, भाभी है, माँ है या फिर जो भी कुक है उसके लिए हम लोग एक आदर भाव मन में लाते हुए वो अन्नपूर्णा का हम लोग एक
पालन करना चाहिए।
पालन करना चाहिए या उनको फिर धन्यवाद देंगे कि इतना अच्छा हमको मिला है।
आज आपने परोसा, बिल्कुल।
तो ये और सेंसिबल ईटिंग, थर्ड एस यानी सेंसिबल ईटिंग हम लोगों को, जैसे माइंडफुल ईटिंग, थोड़ा सा सोच समझ के खाएँगे तो वो बहुत अच्छा होगा और आप सेहतमंद बने रहेंगे।
हाँ। दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज का हमारा जो ये एपिसोड था वो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा, क्योंकि आज हमने अपने स्टूडियो में एक ऐसी शख्सियत को आमंत्रित किया था, अ, जिनके बारे में जितना कहा जाए उतना कम है। दोस्तों INBCN NEWS की खास मुलाकात इस कार्यक्रम में मेरे साथ फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए INBCN NEWS। और मैम एक बार फिर आपका हमारे स्टूडियो में आने के लिए मैं बहुत-बहुत धन्यवाद देती हूँ आपको।
धन्यवाद।
Audio Jungle.